हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग बात करेंगे राष्ट्रीय आय के चक्रीय प्रवाह की, यानी circulation flow of national income. किसी भी देश में राष्ट्रीय आय का एक चक्र का प्रवाह चलता है, एक सर्कुलेशन फ्लो चलता है, यानी कि आय जहाँ से प्रारंभ होती है वापस लौटकर वहीं आ जाती है, इसलिए इसे हम चक्रीय प्रवाह कहते हैं। राष्ट्रीय आय किसी भी देश की एक वित्तीय वर्ष में जितनी भी वस्तुओं और सेवाओं का उत्पादन होता है, उन वस्तुओं और सेवाओं के मौद्रिक मूल्य को, जिसमें कि शुद्ध विदेशी निवेश आय जुड़ी होती है, के पूरे संपूर्ण मूल्य को हम राष्ट्रीय आय कहते हैं। ये देश की राष्ट्रीय आय जिस क्षेत्र से प्रारंभ होती है, घूम करके वापस उसी क्षेत्र में आ जाती है। कैसे चलती है, कहाँ से आती है, इसको हम लोग देखेंगे। वैसे तो हमारे पास जब हमने कहा कि हमने शुद्ध विदेशी निवेश आय इसमें जोड़ी है, तो इसका मतलब कि हम खुली अर्थव्यवस्था पे काम कर रहे हैं। लेकिन अभी हम सर्कुलेशन फ्लो को समझने के लिए छोटी सी क्षेत्र पर चलेंगे और हम टू सेक्टर मॉडल को लेकर चलेंगे, जिसमें हमारे पास <coughs> एक क्षेत्र होगा हाउस होल्ड सेक्टर यानी घरेलू क्षेत्र का, और दूसरा हमारे पास होगा प्रोड्यूसर सेक्टर यानी कि उत्पादक क्षेत्र का। ये उत्पादक वो उत्पादक हैं जो निजी वर्क कर रहे हैं, जो अपने निजी क्षेत्र का में उत्पादन कर रहे हैं। इसमें सरकारी क्षेत्र अभी हमने अनुपस्थित माना है और विदेशी क्षेत्र को भी हम अनुपस्थित मान रहे हैं। अगर इस तरीके से हम अपना उत्पादन करते हैं तो हम देखेंगे कि किस प्रकार से उत्पादन से क्षेत्र में होने वाला उत्पादन, उसका जो मूल्य होता है वो किस प्रकार से हमारा घूम करके वापस उस क्षेत्र में आ जाता है। ये हमारा राष्ट्रीय आय के चक्रीय प्रवाह का सर्कुलर फ्लो है, जिसे हम देख सकते हैं। इसमें मैंने दो सेक्टर को लिया है, हाउस होल्ड सेक्टर यानी घरेलू क्षेत्र, प्रोड्यूसर सेक्टर यानी कि आपका उत्पादक क्षेत्र। हाउस होल्ड सेक्टर वो सेक्टर होता है जहाँ से आपके संसाधन जो है वो प्रोड्यूसर सेक्टर को दिए जाते हैं, जैसे लैंडलॉर्ड, कैपिटलिस्ट, वर्कर्स और एंटरप्रेन्योर्स, यानी कि भूमिपति, पूंजीपति, श्रमिक और साहसी। ये भूमिपति जो होते हैं ये अपनी भूमि का दान देते हैं। कैपिटलिस्ट जो होते हैं यानी कि पूंजीपति जो होते हैं वो अपनी पूंजी को देते हैं, वर्कर्स अपने श्रम का दान देते हैं और एंटरप्रेन्योर्स यानी कि साहसी जो है वो अपने साहस को देते हैं। इन संसाधनों को जब ले करके कोई प्रोड्यूसर, कोई सेक्टर जब उत्पादन करता है तो वही वस्तु का उत्पादन चूँकि इन संसाधनों की सहायता से किया गया होता है तो उसके पारितोषिक रूप में इन्हें भूमिपति को लगान मिल जाता है, पूंजीपति को ब्याज मिल जाती है और श्रमिक को श्रम के रूप में, मजदूरी के रूप में पैसा मिल जाता है और जो साहसी होते हैं उन्हें लाभ के रूप में आय प्राप्त होती है। ये जो आय है, चाहे वो लगान रूप में हो, चाहे ब्याज के रूप में हो, चाहे मजदूरी के रूप में हो, चाहे लाभ के रूप में हो, ये प्रोड्यूसर सेक्टर के द्वारा हाउस होल्ड सेक्टर को दे दी जाती है। और हाउस होल्ड सेक्टर इसी आय का प्रयोग करते हुए जो प्रोड्यूस प्रोडक्शन सेक्टर जो है, जितना भी प्रोडक्शन करता है उसे परचेस कर लेता है, उसे खरीद लेता है, अर्थात वो उस पर कंजप्शन करता है, लेकिन वो अपने आय में से सारा हिस्सा कंजप्शन पे नहीं लगाता है, कुछ हिस्सा वो सेव करके रख लेता है। जो हिस्सा वो सेव करके रखता है पुनः यहीं पर इन्वेस्ट कर देता है, पुनः विनियोग करके वो इस सेक्टर को दे देता है। हाउस होल्ड सेक्टर निवेश इसलिए कर रहा है, बचत इसलिए कर रहा है क्योंकि हमने यहाँ पर कोई भी फाइनेंशियल सेक्टर नहीं लिया है। अगर यहाँ पे कोई भी फाइनेंशियल सेक्टर को हम दिखाते, कोई फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट को हम दिखाते, तो हाउस होल्ड अपनी सेविंग जो है उस इंस्टीट्यूट में रखता और वहाँ से फिर जो लोन है वो प्रोड्यूसर सेक्टर उठा लेता, जैसे कि बैंक वगैरह। लेकिन अभी हम उसको भी अनुपस्थित मान रहे हैं, हम उसको उसका भी एब्सेंस लेके चल रहे हैं। अब देखिए, जो हमने ये फिजिकल फॉर्म बताया, यानी भूमिपति, पूंजीपति, श्रमिक और साहसी, जब आपके उत्पादक क्षेत्रों को दिए गए तो उत्पादक क्षेत्र ने उत्पादन बनाकर उसका पारितोषिक रूप में लगान, ब्याज, मजदूरी और लाभ आपके घरेलू क्षेत्रों को दिया। इस घरेलू क्षेत्र ने अपनी मांग करते हुए उपभोगों पर व्यय करके वस्तुओं को क्रय किया, वस्तुएँ इधर आ गई और जो आपके कंजप्शन एक्सपेंडिचर है वो इधर चले गए और इसके साथ साथ जो बचत हुई वो भी इधर चली गई। यानी कि ये एक सर्कुलर जो था, जो हाउस होल्ड सेक्टर से प्रोड्यूसर सेक्टर में गया, वहाँ से वस्तु बन करके वस्तु वापस हाउस होल्ड सेक्टर में आ गई। दूसरी तरफ जब आपने प्रोडक्शन किया, मान लीजिए दो हजार रुपए का आपने उत्पादन मूल्य बनाया, निर्माण किया, तो दो हजार रुपए के उत्पादन मूल्य को इन चारों संसाधनों के मध्य हम एक एग्जाम्पल लेके चल रहे हैं कि आपने रेंट के रूप में यानी कि लगान के रूप में दो सौ रुपए दे दिए, जो आपकी रेंट आय हो गई। इंटरेस्ट के रूप में यानी कि ब्याज आय के रूप में आपने तीन सौ रुपए दे दिए। वेजेस यानी श्रमिकों को आपने मजदूरी के रूप में तेरह सौ रुपए दे दिए और लाभ जो हुआ इस सेक्टर को वो दो सौ रुपए का लाभ हुआ जो आपके साहसी को मिला, और ये पैसा जो है ये यहाँ से इस तरफ आ गया। दो हजार रुपए का उत्पादन जो साहस, आपके साहसियों ने इन सारे संसाधनों से मिल करके बनाया, वही दो हजार रुपए पारितोषिक रूप में घरेलू क्षेत्रों को मिल गया।
ये घरेलू क्षेत्र इस वस्तु को क्रय करने के लिए अपना जो पैसा है, अपनी आय जो है, जो दो हज़ार रुपए की आय है, उसमें से चौदह सौ रुपए का वस्तुओं का क्रय कर लेते हैं और बाकी जो छह सौ रुपए की बचत होती है, जिसे कि वो बचत करके रखते हैं या रख लेते हैं, जिसको कंजप्शन यानी कि उपभोग में नहीं लगाते हैं, उसे पुनः निवेशित करके इस सेक्टर को दे दिया जाता है। दो हज़ार रुपए का उत्पादन हुआ, पारितोषिक रूप में 200 प्लस 300 प्लस 1300 प्लस 200 ये मिलकर के 2000 की आय जो है हाउस होल्ड सेक्टर को मिली। और हाउस होल्ड सेक्टर ने पुनः इसे उपभोग व्यय में चौदह सौ रुपए लगा के और छह सौ रुपए बचत को पुनः विनियोजित करके इस सेक्टर को दो हज़ार रुपए दे दिए। यानी कि सर्कुलेशन का जो हमारा आय का जो चक्र का प्रवाह था, वो आपका आप हाउस होल्ड सेक्टर से प्रोड्यूसर सेक्टर में गया और प्रोड्यूसर सेक्टर से वापस हाउस होल्ड सेक्टर में आया। ये एक चक्र का प्रवाह चला कि आपने संसाधन दिए, वस्तु बनाई और वस्तु वापस हाउस होल्ड सेक्टर में आ गई। ये भौतिकी रूप से हुआ। और पूंजी रूप से अगर हम देखें दो हज़ार रुपए का जो भी उत्पादन बनकर आया, वो पारितोषिक रूप में दो हज़ार के बराबर आपके घरेलू क्षेत्रों को दे दिया गया और घरेलू क्षेत्र ने पुनः दो हज़ार रुपए का उपभोग व्यय और बचत जिसे कि निवेशित कर दिया गया, वो वापस से प्रोड्यूसर सेक्टर को दे दिया। तो इस प्रकार से यहाँ पर हमारा चक्र आकर के पूरा खत्म हो जाता है, जो ये प्रदर्शित करता है कि राष्ट्रीय आय का आप जितना निर्माण करते हैं उतनी ही राष्ट्रीय आय एक चक्र के रूप में आपके दोनों क्षेत्रों से होकर गुजरती है। हमने इसका भौतिक स्वरूप भी देखा और हमने इसका पूंजी स्वरूप भी देखा। तो मुझे लगता है कि आज आपको एक और अच्छी जानकारी मिली होगी। तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, लाइक करना ना भूलें, कमेंट ज़रूर करें और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।